हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। तो Class 11 ka Urdu का एग्ज़ाम होने वाला है और उसमें आप लोगों का क्या पूछा जाएगा, तो आप लोगों का दो बुक चलता है, एक कोर चलता है, एक इलेक्टिव चलता है। तो आप लोग देख लेना कि आप लोगों का कोर है या फिर इलेक्टिव है, ठीक है। तो एग्ज़ाम में किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा वो हम आपको original model, model question paper जो आप लोगों का आया है 2024 का, वो आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। आप लोग इसको देख लो और यहाँ से किस तरह का सवाल आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा वो हमें बताइएगा। इसके अलावा कमेंट बॉक्स में जाकर हमें ये ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट उर्दू के अलावा आप लोगों ने कौन-कौन सा सब्जेक्ट लिया है, हमें कमेंट बॉक्स में कर कर बताइए ताकि मुझे पता चल पाए कि Class 11 के विद्यार्थियों में और कौन-कौन सा सब्जेक्ट आप लोगों ने लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे, और दूसरी बात है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, तभी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और क्लास 12 की तैयारी भी आप अच्छे से कर पाओगे। तो यहाँ पे कह रहा है कि सभी सवालों के जवाब देना है आपको। जैसे सवाल नंबर 1 पे अगर आप देखोगे तो सर सैयद अहमद खां का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है, ठीक है। तो ये जो आप देखोगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका तालीम व तरबियत। क्या है? ऑप्शन सी, तालीम और तरबियत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आइए 2 पे। क्वेश्चन नंबर 2 में कह रहा है कि अफसाना डाइन के मुसन्निफ़ कौन है। तो अफसाना डाइन है ना, उसका मुसन्निफ़ आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा शख्सियाला अख्तर, है ना, शख्सियाला अख्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है आपका, मिट्टी का तेल नसरी अदब की कैसी सिनफ़ है। तो जो मिट्टी का तेल है वो नसरी अदब की कैसी सिनफ़ है, ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इंशाया है वो। क्या है? इंशाया है। क्वेश्चन नंबर 4 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे कह रहा है कि कन्हैया लाल कपूर का जन्म कब हुआ था। तो कन्हैया लाल कपूर का जो जन्म हुआ था वो हुआ था आपका अठा उन्नीस सौ सत्ताईस में। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 5 पे। क्वेश्चन नंबर 5 में आपसे कह रहा है रतन सिंह का अफसाना एक बड़ा आदमी में किसकी कहानी है। तो रतन, रतन सिंह का जो अफसाना एक बड़ा आदमी है उसमें जो कहानी आपको दिया गया है ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे ज़मींदार की कहानी है, ठीक है। उसके बाद आपको जो है कुछ तरह कविता का जो होता है ना, नज़म जो होता है वो आपको वहाँ से दिया जाएगा, फिर उससे रिलेटेड सवाल भी आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 6 पे। क्वेश्चन नंबर 6 में कह रहा है कि मंदरजा बाला अशआर इकबाल की किस नज़म से लिया गया है। तो ये जो आपका जो नज़म लिया गया है ना, ये नज़म में शमा और समा परवाना से लिया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग को, शमा और परवाना नज़म के माने क्या होते हैं, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, चिराग। क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं कि शमा समा से प्यार कौन करता है। तो शमा से प्यार कौन करेगा भाई? तो शमा से प्यार करेगा आपका ऑप्शन नंबर बी परवाना, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 9 में, शायर किससे पूछता है कि परवाना को आदाब इश्क तो तूने सिखाए हैं क्या, ठीक है, ये आपको बतानी है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शमा।
क्वेश्चन नंबर दस पे आइए। क्वेश्चन नंबर दस में आपसे कह रहा है नज्म शमा परवाना के शायर कौन है? तो नज्म शमा और परवाना के जो शायर हैं वो कौन है? इकबाल हैं, अभी आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल है हमारा आ, सवाल नंबर ग्यारह, नादिम आ, नादिम नादिम मलकी का असल नाम क्या है? मोहम्मद इसराफिल है, मोहम्मद इस्माइल है, मोहम्मद इब्राहिम है या फिर मोहम्मद फ़े है, फ़ी है। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इब्राहिम हो जाएगा ना। चलो नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह में, कह रहा है कि आ, मेरी आँख रोए लहू क्यों ना किस शायर का गज़ल का मिसरा है। ठीक है, ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, है ना, किसका है? मंज़र सबाब का। क्वेश्चन नंबर है आपका, यहाँ पे क्वेश्चन मिट गया है। ठीक है, सदीक होगा या मजीबी, मुजीबी का ताल्लुक झारखंड के किस ज़िला से है? ठीक है, आपको बताना है कौन सा ज़िला से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, रांची से है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कह रहा है कि नज़्म के माने क्या होते हैं। तो जो नज़्म का जो माने होता है ना बाबू, वो क्या होता है ये बतानी है आपको। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी हो जाएगा, इंतज़ाम, तरतीब और आराइश। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आइए। फिफ्टीन में कहा जा रहा है कि गज़ल किस ज़बान का लफ्ज़ है। तो गज़ल जो होगा बाबू वो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग सिक्सटीन पे, कहा जा रहा है मंदरजा ज़ैल लफ्ज़ों में मज़कूरा लफ्ज़ की निशानदेही ही कीजिए। ठीक है, इसकी निशानदेही करना है। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, बुखार। नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, ममालिक और वाहिद लफ्ज़ क्या होगा। ममालिक का वाहिद लफ्ज़ बताना है। ममालिक का मतलब होता है बहुत सारा मुल्क, ठीक है, तो इसका मुझे लगता है यह आंसर होना चाहिए आपका ऑप्शन नंबर बी, मुल्क, मुल्क का ममालिक। ठीक है, तो इससे आपको हिंट्स मिल रहा है ना किस तरह के सवाल आपको एग्जाम में आएगा। तो इस तरह का देखिए, इस तरह का सवाल आएगा, तो आप लोग और भी अपने बुक से आप लोग पढ़ कर जाना। ठीक है, सवाल नंबर एटीन में है आगाज़ की ज़िद आपको बताना है। तो आगाज़ का ज़िद, देखिए अपोजिट वर्ड भी आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा, तो उसका आगाज़ का जो ज़िद होगा वो हो जाएगा आपका अंजाम। क्या हो जाएगा? अंजाम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग नाइनटीन पे, मुहावरा आँखें भरना के क्या माने। देखिए मुहावरा भी आपके एग्ज़ाम में आएगा। ठीक है, तो मुहावरा आँखें भरना का माने होता है रंजीदा होना। क्या हो जाएगा? रंजीदा होना, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आइए। ट्वेंटी में आपसे कहा जा रहा है कि काम पूरा नहीं हुआ है या मकसद पूरा होने में देर है। इस जुमले के लिए किस कहावत का इस्तेमाल किया जाएगा? यानी आपको देखिए एग्जाम में कहावत से भी आएगा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा अभी दिल्ली दूर है, ठीक है, ये वाला कहावत का इस्तेमाल होगा। तो देखिए model paper का मतलब होता है कि आपके एग्ज़ाम में किस तरह से क्वेश्चन आएगा उसको देख लीजिए, इस तरह से आप लोग तैयारी कीजिए। पता नहीं आप लोगों के पास model paper था या नहीं था, हमें कमेंट हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। एंड दिए गए नंबर पे संपर्क करके आप अपनी व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। एंड मुझे बताइएगा कि आप लोगों का जो उर्दू का बुक चलता है आ, उस बुक का नाम क्या है, अगर आप लोग को पता है तो। पता नहीं आप लोगों के पास बुक है भी या नहीं, ये भी हमें कमेंट में उसमें ज़रूर बताइएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.